अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, artistic mentor चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। मैं हूँ आपका मेंटोर जवाद यूनस और आज जो क्लास मैं आपको समझाने जा रहा हूँ वो है लेयर्स की क्लास। लेयर्स की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है क्योंकि आपने जिस तरह इलस्ट्रेटर में लेयर्स पढ़ी थी, अगर आप न्यू हैं हमारे चैनल पे तो हमने इलस्ट्रेटर भी सिखाया है। तो इलस्ट्रेटर में जैसे हमने लेयर्स पढ़ी थी तो वैसे ही ये photoshop पे भी काम करती हैं और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। लेयर्स को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है photoshop सीखने के लिए। क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी वीडियो के राइट बॉटम पे सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, इस पर क्लिक कीजिए और बेल आइकॉन भी साथ ही आ रहा होगा तो नीचे करके तो उस पर भी क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे हर ट्यूटोरियल की अपडेट मिलती रहे। तो अगर आप न्यू यूज़र्स हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, उस पर जाके आप photoshop की शुरू से क्लासेस ले सकते हैं। उसके अलावा अगर आप इलस्ट्रेटर सीखना चाहते हैं उसके लिए भी नीचे मैं लिंक दे रहा हूँ, तो उधर जाके आप सीख सकते हैं। चलें हम स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं क्या करता हूँ, फाइल में जाता हूँ, ओपन में चला जाता हूँ। ओपन में मैं जाता हूँ तो जो फाइल मैंने चूज़ करनी है वो फाइल चूज़ करता हूँ। फ़र्ज़ करें ये मैं ये वाली पिक्चर ले लेता हूँ। जैसे ही मैंने ये पिक्चर ओपन की तो ये हमारे सामने आ गई, तो ये बैकग्राउंड के नाम से आ गई हमारे सामने। अगर हम ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं वो भी ओके है, अदरवाइज़ आप फाइल एंड ओपन में जाके चीज़ को कर सकते हैं। कैंसिल करके मैं दोबारा इसको मैं करके दिखाता हूँ आपको। तो दोबारा मैं आपको डायरेक्टली जो है इसको पकड़ के ला के इधर दिखाता हूँ। ये आप डायरेक्टली आप इस जगह पे करेंगे तो वो भी एग्जैक्टली आ जाएगा। आप ये देख सकते हैं ये लेयर हमारे सामने आ गई है। लेयर सेम टू सेम जैसे इलस्ट्रेटर में था कि अगर आप न्यू चीज़ लाएंगे वो इससे ऊपर आएगी, जो न्यू चीज़ लाएंगे वो इससे ऊपर आएगी। तो इसको अगर मैं मूव करना चाह रहा हूँ तो ये कह रहा है कि जो है ना मूव नहीं हो सकती क्योंकि ये लॉक है लेयर। लेयर को अनलॉक करने के लिए आप क्या करेंगे, आप जस्ट डबल क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे तो ये लेयर आपकी अनलॉक हो जाएगी। ये लेयर आपकी अनलॉक हो जाएगी। अगर आप इसको फिर मूवमेंट करना चाहेंगे तो ये आराम से मूवमेंट हो जाएगी। तो फ़र्ज़ करें मैं एक न्यू लेयर ले लेता हूँ और न्यू लेयर पे मैं जो है ना ब्रश टूल से थोड़ा सा भी काम कर लेता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं ओपेसिटी इसकी मैंने फुल रखी हुई है, फॉलो भी फुल रखा हुआ है। तो इधर आपके पास दो ऑप्शंस आ रही होती हैं, एक ओपेसिटी की ऑप्शन आ रही होती है और एक फिल की ऑप्शन आ रही होती है। ओपेसिटी आप जितना इसको कम करेंगे उतनी वो कम होती रहेगी, और यही चीज़ अगर आप फिल पे भी करते हो, फ़र्ज़ करो इसको मैंने सिलेक्शन टूल सेलेक्ट किया, इस पर सिलेक्ट किया और ये आगे पीछे हो सकती है। ओके, तो एक और चीज़ समझने वाली बात है कि जो है ना, कोई भी लेयर को आप अगर डायरेक्टली सिलेक्ट करना चाहते हो तो आपके पास ये ऑप्शन आ रहा होता है जो कि ऑटो सेलेक्ट का ऑप्शन होता है। अगर आप ऑटो सेलेक्ट का ऑप्शन ऑन रखोगे तो फिर ये जस्ट मैं इसको क्लिक कर रहा हूँ तो ये चीज़ सिलेक्ट हो रही है, ये चीज़ सिलेक्ट कर रहा हूँ तो ये वाली लेयर सिलेक्ट हो रही है। इसको मूव करना चाहूँ तो इसको मूवमेंट कर सकता हूँ, कंट्रोल जी करता हूँ। अगर इस लेयर को मैंने सेलेक्ट किया है तो इसको भी इस तरह मूवमेंट कर सकता हूँ। अदरवाइज़ अगर मैं ये ऑटो सेलेक्ट ऑन नहीं करता तो फिर क्या होगा कि इसको मैं फ़र्ज़ करें ऑफ़ कर लेता हूँ, तो फिर क्या होगा कि मुझे अगर मैं ऑटो सेलेक्ट नहीं करता तो ये देखें नीचे वाली लेयर उधर सेलेक्ट नहीं कर रहा, लेकिन जो ही मैं ऑटो सेलेक्ट करूँगा, नीचे वाली लेयर को सेलेक्ट करूँगा तो ये सेलेक्ट हो जाएगी। तो कोई भी चीज़ आप बना सकते हैं, कोई भी चीज़ आप इजीली इसको वो कर सकते हैं। फ़र्ज़ करें मैं एक न्यू लेयर ले लेता हूँ, तो ये आपके पास लेयर आ गई, तो आपने जस्ट आल्ट बैक स्पेस दबाएंगे तो ये कलर हमारे पीछे आ जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं कि अगर मैं इसकी चाहूँ तो इसकी ओपेसिटी भी डाउन कर सकता हूँ और जितनी भी चाहूँ मैं ओपेसिटी रख सकता हूँ। उसके अलावा फिल को भी चेंज कर सकता हूँ और भी जो भी चीज़ मैं चाहूँ उसको वो कर सकता हूँ। और अगर मैं इस इमेज को फ़र्ज़ करें ये वाली जो इमेज है इसको अगर मैं रेज़र से रेज़ भी करना चाहूँ वो भी मैं कर सकता हूँ। इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ रेज़ को, तो ये आप देखें रेज़ होती जा रही है और पीछे वाला बैकग्राउंड हमारे सामने आ रहा है। तो ये चीज़ थी। नेक्स्ट जो चीज़ मैं आपको समझाने जा रहा हूँ, बैक कंट्रोल ऑल्ट बैक स्पेस करता हूँ। नेक्स्ट जो चीज़ मैं आप लोगों को समझाने जा रहा हूँ वो है कि यार अगर कोई हमारे पास इमेज है, इसको मैं 100% पे कर लेता हूँ फ़र्ज़ करें, और इसको मैं लॉक कर लेता हूँ। फ़र्ज़ करें हमारे पास एक इमेज है जो कि ब्लैक एंड वाइट है। ओके, इसको मैं इधर ले आता हूँ। ये हमारे पास फ़र्ज़ करें ये एक इमेज है, ये ब्लैक एंड वाइट है और इस ब्लैक एंड वाइट इमेज पे मैं काम करना चाह रहा हूँ। ये फर्स्ट टू टूल्स मैंने आप लोगों को बता दिए हैं कि इस टूल्स का क्या इस्तेमाल होता है। उसी तरह ये चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप जो है कोई भी इमेज लेके आते हैं तो ये आपके पास स्मार्ट ऑब्जेक्ट में आती है। स्मार्ट ऑब्जेक्ट का मतलब होता है कि इसको आप कुछ भी एडिट नहीं कर सकते या कुछ भी नहीं कर सकते। तो इसके लिए आपको हमेशा इसे रेस्टराइज लेयर करना है। रेस्टराइज लेयर का क्या फ़ायदा होगा कि आप जो भी इमेज बनाएंगे, जो भी एडिटिंग करेंगे, वो पिक्चर्स की रेजोल्यूशन भी अच्छी होगी और ज़्यादा हैवी भी नहीं होगी। आप किसी को सेंड करना चाहेंगे वो भी सेंड हो जाएगी और मज़े से काम हो जाएगा। तो ये चीज़ मैं इमेज एक ले आया हूँ। तो अब मैं ये इफ़ेक्ट्स मैं अप्लाई करके इस पर दिखाऊंगा। नॉर्मल पे तो सिंपल होता है, डिज़ोल्व पे जब हम जाएंगे तो डिज़ोल्व पे ये होगा कि ये जो है उस वक्त इफ़ेक्ट इस तरह तो आपको समझ नहीं आ रही कि यार डिज़ोल्व ने क्या इफ़ेक्ट इस पर किया है। जस्ट आप इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी कम करेंगे तो ये आपको दिखाने शुरू हो जाएगा कि इसने डिज़ोल्व ने क्या क्या इफेक्ट दिया है। डिज़ोल्व एक्चुअली जो जैसे कि मैंने आप लोगों को समझाया था कि आपकी कोई भी इमेज हो विद पिक्सल्स बनी हुई होती है, कोई जो वेक्टर इमेज होती है वो पिक्सल से नहीं बनी होती, लेकिन जो आम इमेजेस होती हैं वो ज़्यादातर पिक्सल से मिलकर बनी होती हैं। तो डिज़ोल्व क्या करता है, जो ही आप ओपेसिटी, उसका इफेक्ट उस वक्त पता लगता है जो ही आप ओपेसिटी डाउन करते जाएँ तो वो ये पिक्सल्स को कम करना शुरू कर देता है। तो ये भी अक्सर जगहों पे हम लोग यूज़ करते हैं जहाँ हमें डिज़ोल्व की ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादातर ओपेसिटी फुल ही हम लोग रखते हैं। तो नेक्स्ट जो चीज़ मैं आप लोगों को समझाने जा रहा हूँ वो है ब्लेंडिंग एरियाज़ मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई क्या करेगा, जब आप जो ही मैंने मल्टीप्लाई पे क्लिक किया इसने वाइट बैकग्राउंड को उड़ा दिया। ये देखें नॉर्मल भी मैं दिखाता हूँ। फिर जब मैं इसको मल्टीप्लाई पे करूँगा ये वाइट बैकग्राउंड को उड़ा देगा और ब्लैक को हमारे सामने ले आएगा। ये ज़्यादातर टूल उस तरह हम लोग यूज़ करते हैं जब हमारे पास वाइट और ब्लैक में चीज़ें हों। ज़्यादातर लोगोज हम लोग बनाते हैं, हम लोग हर वक्त तो नहीं ना photoshop फाइल साथ रख सकते, ज़्यादातर हमारे पास JPEG file होती है। तो photoshop पे हमारे पास ये फ़ायदा होता है कि मल्टीप्लाई के थ्रू आप डायरेक्टली इसको जो है इसका बैकग्राउंड वाइट बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो वाइट एंड ब्लैक का। तो अदरवाइज़ अगर आप इसको सिलेक्शन करने लगो किसी मैजिक फाइंड टूल से या जो है आप दूसरे टूल जो मैंने आपको क्विक सिलेक्शन टूल समझाया तो काफ़ी टाइम टेकिंग काम हो जाता है। तो इस वजह से कोशिश किया करें कि जो है ना जितना ईजी हो सके काम उसको किया करें। तो मल्टीप्लाई इस तरह यूज़ होगा, मल्टीप्लाई इसी तरह यूज़ होगा जैसे कि मैंने आपको समझाया कि ये जस्ट मल्टीप्लाई पे मैं इसको सिलेक्ट करूँगा तो ये वाइट बैकग्राउंड को ख़त्म कर देगा। तो नेक्स्ट जो चीज़ मैं आपको समझाने चाह रहा हूँ वो है स्क्रीन। स्क्रीन से क्या होगा, ये अंदर वाली साइड ब्लैक मीन्स के ब्लैक रिमूव कर देगा और वाइट रहने देगा। ये आप देख सकते हैं, अगर मैं इसको दिखा सकूँ आपको तो इसको मैं हाइड कर लेता हूँ थोड़ी देर के लिए, तो ये आपको मैं दिखा सकूँ तो इसने इसका जो ब्लैक एरिया है उसको रिमूव कर दिया है और वाइट को रहने दिया है। उसके अलावा मैं इसको नॉर्मल पे ले जाता हूँ। एक और ऑप्शन आपके पास आ रही होती है, काफ़ी मज़े की ऑप्शन है कि वाइट ब्लैक को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो फिर कैसे कर सकते हैं। आप इमेज पे जाएंगे, जस्ट एडजस्टमेंट में जाएंगे और इन्वर्ट पे चले जाएंगे। इन्वर्ट जो ही आप क्लिक करेंगे वाइट ब्लैक में चला जाएगा, ब्लैक वाइट में चला जाएगा। तो अब जब इफेक्ट्स हम लोग देखना चाहेंगे तो मल्टीप्लाई पे जब करेंगे तो इस तरह का इफेक्ट आ जाएगा। तो अगर हम लोग जो है स्क्रीन पे करेंगे तो ऐसा इफेक्ट आ जाएगा। तो ये आपकी चॉइस है कि आपने चीज़ों को कैसे यूटिलाइज़ करना है। मैं फिर दोबारा इसको इन्वर्ट कर लेता हूँ ताकि ओरिजिनल इमेज मेरे पास बैक आ जाए। तो नेक्स्ट जो चीज़ मैं आप लोगों को समझाने जा रहा हूँ वो है कि हमारे पास कलर्स, ये ज़्यादातर क्या होता है, ये भी उसी तरह का इफेक्ट अभी दे रहा है, लेकिन दूसरी इमेज होंगी तो ज़्यादा इफेक्ट आपको समझ आएगा। ये मैं आपको थोड़ी देर बाद प्रैक्टिकल क्लास में समझाऊंगा कि जो है आपने बैकग्राउंड्स किस तरह बनाने हैं और सब कुछ इन्हीं लेयर्स टूल को इस्तेमाल करके, कि आप सॉफ्ट लाइट भी यूज़ कर सकते हैं, आप हार्ड लाइट भी यूज़ कर सकते हैं, या आपकी चॉइस है कि आपने किस तरह चीज़ों को यूज़ करना है। उसके बाद आप ओवरले भी यूज़ कर सकते हैं, ओवरले भी बिल्कुल इसी तरह यूज़ कर सकते हैं, तो आपकी चॉइस है। ये हम लोग मीन्स के कोई जो है ना इस चीज़ में माहिर नहीं होता कि उसको पता हो कि यार चीज़ों को कैसे यूज़ किया जाता है। तो आप जस्ट हर एक को अप्लाई करके आप चेक करें कि किस चीज़ में वो बेस्ट चीज़ आ रही है, तो वो चीज़ आप उसको यूटिलाइज़ कर लें। एक न्यू लेयर मैं बना लेता हूँ, फ़र्ज़ करें मैं इस पर कलर करना चाह रहा हूँ, तो उस पर मैं जस्ट एक रफली सी सिलेक्शन कर लेता हूँ। इसको मैं थोड़ा जूम बड़ा कर लेता हूँ और एक रफली सी सिलेक्शन कर लेता हूँ। तो ये रफली सी सिलेक्शन कर लिया है। फिर मैं इसमें गया हूँ, कलर मैं जस्ट सिलेक्ट करूँगा तो ये आप देख सकते हैं हमारा जो केला है उसके कलर चेंज हो गया है, येलो और रेड मिला के उसने एक डिफरेंट सा कलर बना दिया है। तो अगर आप इस तरह चीज़ों को यूटिलाइज़ करना चाहें वो कर सकते हैं। तो ये देखें इसने भी डिफरेंट सा इफेक्ट दिया है हमारे सामने। तो किसी भी तरह चीज़ों को यूटिलाइज़ करना चाहिए आप कर सकते हैं। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। तो ऊपर जो ये चीज़ मैंने आपको समझा दी, तो नीचे जो ऑप्शन आपके पास ये आ रही है ये किस काम के लिए होती है। एक न्यू लेयर मैं बना लेता हूँ और इस पर मैं जो है एक ये चीज़ बना लेता हूँ, या इसको मैं डिलीट करता हूँ। फ़र्ज़ करें मैं वही इमेज दोबारा से ले आता हूँ। ये इमेज मैं ले आया हूँ और इसको मैं रेस्टराइज़ कर लेता हूँ। तो अगर अब मैं चाह रहा हूँ कि यार इसका इस्तेमाल करूँ, तो इसका इस्तेमाल क्या होगा कि आप अगर इसको सिलेक्ट करेंगे तो आप जिस इमेज पे ये चीज़ सिलेक्ट करेंगे तो जस्ट उसी पर ही काम कर सकेंगे। देखें ये मैं ब्रश कर रहा हूँ, सिर्फ उसी के अंदर ही ब्रश हो रहा है। अदरवाइज़ Ctrl Alt Z मैं करता हूँ। अगर आप इसको नहीं सिलेक्ट करते तो ये पूरे आर्ट बोर्ड पे इसकी सिलेक्शन करेगा, या कोई भी काम अगर आप करना चाहें वो कर सकते हैं। तो नेक्स्ट जो टूल ये हमारे सामने आ रहा है इसको मैं लॉक कर लेता हूँ। तो ये क्या करेगा, ये हर चीज़ को लॉक कर देगा। ये ज़्यादातर कहा जाता है कि ये पिक्सल्स के लिए बेस होता है। जैसे कि आप इस पर कर्सर लेके जाएंगे तो आपके पास ये ऑप्शन दे रहा होगा कि यार किस तरह ये चीज़ों को यूटिलाइज़ करता है। नेक्स्ट जो टूल मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है लॉक पोजीशन। लॉक पोजीशन का मतलब है कि अपनी पोजीशन लॉक कर देगा। अदरवाइज़ आप जिस तरह भी इस पर आर्ट वर्क करना चाहें वो आप कर सकते हैं, या इसके इन दोनों को भी आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। जैसे इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये देखें सिर्फ अंदर ही इसने सिलेक्शन कर दी।
कंट्रोल आल्ट जी मैं करता हूँ ओवरऑल, तो ये आप देख सकते हैं कि इसको लॉक करने से क्या फ़ायदा हुआ दोनों को। इसको भी मैं लॉक कर लेता हूँ साथ में कि ये अंदर ही काम कर रहा है, बाहर जाने की इसको वो नहीं है। अगर मैं इसको नहीं लॉक करता तो ये हमारे पास ऑप्शन होगी कि मैं इसको ऑटोमेटिकली हर पूरे आर्ट वर्क में यूज़ कर सकता हूँ। तो इस पे ये भी नुकसान है हमारे पास कि हम कंट्रोल टी नहीं इसमें दबा सकते, ट्रांसफॉर्म नहीं दबा सकते। बाकी सब टूल्स में हमारे पास ऑप्शन होती है, जैसे कि हम लोग फर्स्ट टूल में जाएं, इसको मैं अनलिंक कर लेता हूँ। फर्स्ट टूल में जाएं तो ये हमारे पास कंट्रोल टी में ट्रांसपोज की ऑप्शन दे रहा होता है। ट्रांसफॉर्म का क्या मतलब है कि किसी भी चीज़ को बड़ा करना हो या छोटा करना हो तो ट्रांसफॉर्म टूल यूज़ होता है। कंट्रोल टी करके इसको मैं बड़ा कर लेता हूँ। दोबारा से मैं इमेज ले आता हूँ। नेक्स्ट जो टूल हमारे सामने आ रहा है वो है लॉक वाला। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो ये ओवरऑल आपके पास लॉक हो जाएगी इमेज। ये देखें नीचे वाली को कर रहा है बस सेलेक्ट, लेकिन ऊपर वाली को नहीं कर रहा। तो वो आपकी चॉइस है कि आपने चीज़ों को कैसे यूटिलाइज़ करना है। इसको मैं अनलॉक कर लेता हूँ। ये ऊपर वाले टूल्स, ये वाली चीज़ आपको मैंने समझा दी यहाँ तक। तो नेक्स्ट जो टूल, ये चीज़ आपके सामने आ रही है, ये इसका क्या फ़ायदा है, ये आपकी लेयर्स को सर्च करने के लिए यूज़ होता है। अगर आप नेम के थ्रू किसी चीज़ को सर्च करना चाहते हैं, अगर आप इफ़ेक्ट्स के थ्रू सर्च करना चाहते हैं, मोड्स के थ्रू सर्च करना चाहते हैं, मीन्स कि अगर आपने ज़्यादा सी लेयर्स आपने बनाई हुई है, ज़्यादा सा आपने बहुत बड़ा काम किया हुआ है, ये तो मैंने दो लेयर्स बनाई हुई है, छोटा सा काम कर रहा हूँ। ज़्यादा सी लेयर्स पे भी काम होता है photoshop में। जब आप बैकग्राउंड रिमूव, बैकग्राउंड एडिटिंग कर रहे हो, मर्ज कर रहे हो, तो बहुत ज़्यादा चीज़ों पे काम होता है। तो ये लेयर्स ये उस वक्त काम आती है कि आपको अगर आपने नेम से सर्च करना हो या किसी भी तरह आप चीज़ों को कर सकते हैं। और अगर मैं चाहूँ तो इस लेयर का मैं नाम भी चेंज कर सकता हूँ। डबल क्लिक जस्ट इस पर करूँगा तो इस पर मैं लिख देता हूँ यार सेकंड इमेज, जस्ट एंटर करूँगा तो ये देखें सेकंड इमेज के नाम से हमारे सामने आ गई। इस पर का भी नाम चेंज करना चाहूँ तो वो भी कर सकता हूँ। जस्ट डबल क्लिक मैं इस पर करूँगा और फर्स्ट इमेज एंटर करूँगा तो ये देखें फर्स्ट इमेज आ गया। अगर आप इधर लिखेंगे सेकंड इमेज तो ये देखें सिर्फ सेकंड इमेज आपके सामने आ गई। और अगर आप फर्स्ट इमेज लिखेंगे, फर्स्ट वन लिखेंगे तो ये देखें आपके पास फर्स्ट वाली आ गई। तो इसका मतलब ये लेयर्स को सर्च करने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जस्ट मैं इसको सिलेक्शन कर लेता हूँ। उसके अलावा काइंड में आता हूँ। काइंड में हमारे पास ऑप्शन आ रही होती है कि हम इसको पिक्सल वाली चीज़ों को सिलेक्ट करना है या आपने टेक्स्ट वाली चीज़ों को सिलेक्ट करना है या वेक्टर वाली चीज़ों को सिलेक्ट करना है। वो आपकी चॉइस है कि आप किस तरह चीज़ों को सर्च आउट करना है। मीन्स के सर्च आउट के लिए ये चीज़ यूज़ होगी। तो ये ऊपर वाली चीज़ें मैंने आपको समझा चुका हूँ। अगर आप इस पर कैंसिल करेंगे तो ये डायरेक्टली कैंसिल हो जाएगा।
तो नीचे जो लेयर्स हैं उसका क्या फ़ायदा है कि जस्ट आप इस पर डिलीट कर दबाएंगे तो ये आपको ऑप्शन दे रहा होगा कि आपने इसको वाकई डिलीट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। अगर मैं इसको don't show करूँगा नेक्स्ट टाइम ये मुझे कभी भी डिलीट में don't show की ऑप्शन नहीं देगा। तो इस वजह से मैं इसको नो कर देता हूँ, क्योंकि अक्सर औकात आप गलती में डिलीट दबा देते हो तो वो चीज़ फिर डिलीट हो जाती है। तो नेक्स्ट इस जगह पे जो मैंने आपको बताया था न्यू लेयर की ऑप्शन आ रही है, जितनी मर्ज़ी आप लेयर्स बनाना चाहें आप बना सकते हैं। उसके अलावा अगर आप जो है चीज़ों को ग्रुप करना चाहते हैं, फ़र्ज़ करें मैं 3-4 लेयर्स बनाई हैं उसको मैं ग्रुप करना चाह रहा हूँ, जस्ट मैं इनको ओवरऑल सेलेक्ट कर लूँगा और इसको कंट्रोल जी कर लूँगा। ये इसका शॉर्टकट है ग्रुप बनाने का, तो ये उसके लिए यूज़ होता है, तो इसके लिए यूज़ होगा। तो नेक्स्ट जो चीज़ें हमारे पास आ रही हैं, एक मास्किंग की आ रही है और ये जो डिफरेंट इफ़ेक्ट्स की हैं ये वक्त के साथ साथ मैं आपको बताता रहूँगा। तो अब इन लेयर्स का इफ़ेक्ट जो कि प्रैक्टिकल क्लासेस में मैं ज़्यादातर यूज़ करता हूँ, ख़ुद पर्सनली मैं जो यूज़ करता हूँ वो चीज़ मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। उसके लिए मैं इमेज ले आता हूँ जो मैंने ऑटोमेटिकली इमेजेस सेलेक्ट की हैं गूगल से, और ड्रैग एंड ड्रॉप उनको कर लेता हूँ। फ़र्ज़ करें ये एक इमेज है मेरे पास और एक ये इमेज है, ये इसी के ऊपर मैंने ड्रॉप कर दिया और इसको फुल साइज़ कर दिया। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जिस चीज़ को ऊपर रखेंगे उस चीज़ का इफ़ेक्ट आएगा। तो इसको मैं रेस्टराइज़ कर लेता हूँ ताकि मेरी इमेज का साइज़ छोटा बने। तो जैसा कि मैंने इफ़ेक्ट्स का मेन्यू आपको बताया था कि इफ़ेक्ट्स को आप डिफरेंट तरीके से यूटिलाइज़ कर सकते हैं, तो इफ़ेक्ट्स को उसी तरह ही यूटिलाइज़ मैं करूँगा, करके दिखाऊँगा आपको कि आपने कैसे इफ़ेक्ट्स को अप्लाई करना है। ये आप देख सकते हैं। इसको मैं नीचे करूँगा तो ये हम मेरे पास डिफरेंट इफ़ेक्ट्स दे रहा होगा कि आपने किस तरह की इमेज पे किस तरह का इफ़ेक्ट, इस इमेज पे कैसा बैकग्राउंड आप बनाना चाह रहे हो। तो ये आप देख सकते हैं। जो चीज़ मुझे बेस्ट लगेगी मैं उसको मिला के एक बैकग्राउंड बना लूँगा जो और मेरा डेस्कटॉप वॉलपेपर बन जाएगा। इसको मैं नीचे कर रहा हूँ तो ये यहाँ तक आ गया। जो मेरा फेवरेट जो इसमें अभी मुझे लगा है सब कुछ सर्च करते हुए, डिफरेंट ऑप्शन सर्च करते हुए, तो उसमें हाईलाइट लगा है। हाईलाइट में हमारे पास ये ऑप्शन बड़ी मज़े की आ रही है, लेकिन यार ये जो सन का इफेक्ट आ रहा है ये इस जगह पे मज़ा नहीं कर रहा। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, जैसा कि मैंने आपको समझाया था, कंट्रोल टी हमारे पास ऑप्शन होती है, ट्रांसपोज की ऑप्शन होती है। ट्रांसफॉर्म मैं चाहता हूँ कि यार ये जो सन है ये इस जगह पे आ जाए और ये जो है चीज़ वो इस जगह पे आ जाएगी। तो वो कैसे आएगी, मैं जस्ट इस पर राइट क्लिक करूँगा और फ्लिप इनटू हॉरिजॉन्टल कर लूँगा। फ्लिप इनटू हॉरिजॉन्टल करूँगा और लिटिल बिट इसको अप कर दूंगा कि सूरज इधर से निकल रहा है तो इसकी किरण इधर पड़ रही है और ये इफ़ेक्ट हमारे सामने आ गया। इतना मज़े का इफ़ेक्ट हमने इस चीज़ पे वो किया है अप्लाई कि आप देख सकते हैं कि जस्ट टू इमेजेस का मिक्सचर बना के हमने कितना ज़बरदस्त सा इफेक्ट अप्लाई कर दिया। ये सब लेयर्स का कमाल है। ज़्यादातर बैकग्राउंड्स बनाने के लिए, वॉलपेपर्स बनाने के लिए लेयर्स का इस्तेमाल बहुत मज़े का होता है। तो इस चीज़ को आप यूटिलाइज़ करें। ये एक एग्जांपल मैंने आपको दे दी। नेक्स्ट एग्जांपल जो मैं आपको देने जा रहा हूँ वो है एरोप्लेन की। एरोप्लेन की मैं ये ले आता हूँ पिक्चर, और ये चीज़ मैं देख रहा हूँ कि ये जो बैक साइड पे है स्काई मज़ा नहीं कर रहा, ये सिंपल सा स्काई है। तो इसके लिए मैं स्काई डाउनलोड किया है गूगल से, तो ये स्काई मैं ले आता हूँ। तो कैंसिल मैं इसको कर देता हूँ, मैं डायरेक्टली ड्रैग कर देता हूँ इस पर। जब मैं इसको ड्रैग करूँगा इस पर और इसको थोड़ा सा बड़ा कर दूँगा, इसको मैं कैंसिल कर लेता हूँ इधर से, और इसको जैसे कि मैंने आपको समझाया रेस्टराइज लेयर, ब्लेंडिंग ऑप्शंस भी आ रही होती हैं, डिलीट लेयर की सब ऑप्शंस इस जगह पे आ रही होती हैं। लेयर्स को नीचे वाली लेयर्स को मर्ज करना हो तो वो सब इधर लेयर्स में ऑप्शन आ रही होती हैं। रेस्टराइज लेयर मैं करता हूँ और इस पर डिज़ोल्व इफेक्ट्स अप्लाई करके देखता हूँ किस चीज़ में ज़्यादा इफेक्ट मज़े का आ रहा है। एक एक स्क्रीन इफेक्ट, कलर का ये इफेक्ट आ गया, ये इफेक्ट आ गया। एक एक इफेक्ट अप्लाई करके आपने देखना है कि यार किस चीज़ में ज़्यादा बेस्ट इफेक्ट लग रहा है, उसको उस चीज़ पे अप्लाई कर दिया जाए। ओके, तो मेरे ख्याल से ये इफ़ेक्ट थोड़ा मज़े का लग रहा है, लेकिन इसमें यह है कि इसने जहाज़ को छुपा दिया है। तो उसके लिए मैं करूँगा, मैं इसको जस्ट हाइड कर लूँगा ऊपर वाली लेयर को, जैसा कि मैंने आपको सिलेक्शन टूल में समझाया था क्विक सिलेक्शन के बारे में। अब जस्ट एक फॉर्मेलिटी के लिए मैं इसको सिलेक्शन ले लेता हूँ, लेयर पे आ जाता हूँ, कंट्रोल डी कर लेता हूँ। अब मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल जी करता हूँ। जस्ट मैं आपको समझाने के लिए इसको थोड़ा बहुत सिलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, ये फ़र्ज़ करें ये मैंने सिलेक्ट कर लिया है, तो जस्ट मैं इसको सिलेक्शन कर लेता हूँ। ये चीज़ हमारे पास रह गई है।
जो चीज़ आपके पास इस तरह की चीज़ें आ रही होती हैं, जैसे कि मैंने आपको समझाया था, आप दूसरे टूल से भी इसको कर सकते हैं फर्स्ट, लेकिन ये आपने देखना है कि आपने एडिशन वाला ही सिलेक्ट किया हो। एक रफली सी मैं सिलेक्शन बना लेता हूँ इसकी, ताकि इफ़ेक्ट का आपको समझ आ जाए कि इफ़ेक्ट्स आपने कैसे अप्लाई करने हैं और कैसे मज़ेदार चीज़ें इफ़ेक्ट आपको दे रहा होता है। फ़र्ज़ करें ये सिंपल सी मैंने इसको कंट्रोल जे कर लेता हूँ। कंट्रोल जे करने से क्या होगा, इसकी कॉपी निकल आएगी और इसको ऊपर ले जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये इफ़ेक्ट हमारे सामने आ रहा है, कितना ज़बरदस्त रनवे का इफ़ेक्ट हमने बना दिया है। अगर हम इसको हाइड करते हैं तो ये आप देख सकते हैं, और ये इसकी ओरिजिनलिटी चीज़ों की, और ये इसकी ओरिजिनलिटी चीज़ों की कि आप जो है ना चीज़ों को कैसे कैसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं। उसके अलावा एक और चीज़ अगर मैं आपको बता सकूँ तो फ़र्ज़ करें मैं चाह रहा हूँ जस्ट मेरे स्काई पर ही कलर हो और किसी चीज़ पे कलर ना हो, तो मैं उसी तरह जिस तरह मैंने जहाज़ को सिलेक्ट किया है उसी तरह इसको मैं सिलेक्शन कर लेता हूँ, या इसको छोड़ते हैं ऊपर वाले को ही डायरेक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, इसको मैजिक पकड़ लेते हैं, सिंपल काम करते हैं और अब क्विक सिलेक्शन पकड़ के इसको एडिशन कर देते हैं। कंट्रोल जी करता हूँ, थोड़ी सी जो एडिशन होने वाली है उसको मैं रफली कर लेता हूँ। ये फ़र्ज़ करें ये चीज़ मैंने सेलेक्ट कर लिया है, तो इस पर मैं कंट्रोल जे करता हूँ तो ये हमारे सामने आ जाएगी और ऊपर वाली जो आपकी इमेज है उसको इस हिसाब से मैंने क्रॉप करना है। उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं जस्ट कंट्रोल प्रेस करूँगा और नीचे वाली इमेज पे सिलेक्ट कर दूँगा और कंट्रोल ये ऊपर वाली इमेज के हिसाब से मैंने करना है, कंट्रोल जे करूँगा, इसको मैं हाइड कर दूँगा, इसको मैं हाइड कर दूँगा। तो ये आप देख सकते हैं सिर्फ इसने आसमान पर ही इफ़ेक्ट दे दिया, जैसा कि मैंने सिंपल सी टेक्निक से आपको बताया कि यार चीज़ों को कैसे यूटिलाइज़ करना है। तो ये दो तीन इफ़ेक्ट्स मैंने आपको बना के दिखाए, तो मुझे लग रहा है कि आप लोगों को ग्रुप का थोड़ा बहुत समझ नहीं आई, तो मैं ग्रुप को जो है ना थोड़ा सा और एक्सप्लेनेशन के थ्रू मैं आपको बता देता हूँ। फ़र्ज़ करें ये मैंने एक चीज़ बना लिया है और मैं जो है ना इसमें डिफरेंट चीज़ें बना ली है। एक में रेक्टेंगल मैंने बना लिया है, सेकंड में भी रेक्टेंगल बना लिया है, थर्ड में भी, फोर्थ में भी, फिफ्थ में भी, सिक्स में भी, सेवन में भी। तो ये डिफरेंट से मैंने रेक्टेंगल बना लिए हैं। इनको मैं ओवरऑल सिलेक्शन करूँगा और जस्ट कंट्रोल जी कर दूँगा।
कंट्रोल जी मैं करूँगा तो ये हमारे पास ऑप्शन आ रही होगी कि यार ये सब आ गए। उसके अलावा जो बाहर होगा वो अलग से होगा, लेकिन ये सब इसके अंदर हैं। जब इसको हाइड करेंगे तो ये हाइड हो जाएंगे। तो तभी जब भी आप ज़्यादा लेयर्स पे काम करें, ग्रुप्स पे काम करें। अगर आप इस ग्रुप को मूव करना चाहेंगे तो आप पूरे पूरे ग्रुप को इस तरह मूव कर सकते हैं। तो इसमें यह नुकसान होता है कि आप जो है ना अलग अलग लेयर को सिलेक्ट करके फिर वो आपको चेंजेस करने पड़ते हैं। लेकिन ये है फ़ायदा कि आप जो है ना ग्रुपली किसी चीज़ को रख सकते हो और ग्रुपली किसी चीज़ को लॉक डायरेक्टली कर सकते हो। यही चीज़ अगर आप फ़र्ज़ करें कि मैं चाह रहा हूँ कि ये रेक्टेंगल 1 जो है ना ये ग्रुप से निकल जाए, उसके लिए मैं क्या करूँगा, इसको मैं अलग कर लेता हूँ। रेक्टेंगल 1 को मैं चाह रहा हूँ यार ये ग्रुप में ना रहे, ये बाहर आ जाए। इसको मैं जस्ट ड्रैग करूँगा इस पर और ये बाहर आ जाएगा ग्रुप से। जब मैं इसको बंद करूँगा तो ये देख सकते हैं रेक्टेंगल मेरा बाहर आ गया। और अगर मैं इसको डिलीट करना चाहूँगा जस्ट ड्रैग करूँगा और डिलीट पे कर दूँगा। अदरवाइज़ मैं क्या करूँगा, मैं जस्ट डिलीट की बटन दबाऊँगा और वो डिलीट हो जाएगा। इसकी इतनी मुश्किल चीज़ नहीं है, जस्ट आपने इसको ड्रैग करके बाहर करना है तो ये चीज़ बाहर हो जाएगी। तो लेयर्स मज़ेदार पैनल है, तभी मैं आपको कह रहा था बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पैनल है। मुझे उम्मीद है ये क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो कमेंट और लाइक करना ना भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा इनवाइट करें कि हमारे चैनल पे आएँ और सीखें, ज़्यादा से ज़्यादा सीखें। उसके अलावा इलस्ट्रेटर अगर आपने नहीं सीखा तो आप इलस्ट्रेटर का लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ प्लेलिस्ट का, आप उधर से जाके A to Z Illustrator सीख सकते हैं। उसके अलावा मैं प्रैक्टिकल क्लासेस भी दे रहा हूँ, तो photoshop क्लासेस भी कुछ म्यूज़िक पे अपलोड कर रहा हूँ। तो ये ना समझिएगा कि मैं डिटेल क्लासेस देना बंद कर दिए हैं, लेकिन मैंने म्यूज़िक के थ्रू इस वजह से दे रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग समझ सकें चीज़ों को। देखते रहिए artistic mentor. जवाद यूनस को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।